यदि आप ड्राइविंग करते हैं, गाड़ी चलाते हैं, तो आज ये कानून आपको जानना बेहद जरूरी है। देखिए, किसी के साथ ऐसा हो सकता है, या अगर आप नहीं भी चलाते हैं, रोड पर चलते हैं, तो कभी भी ऐसा घटना घट सकता है। लेकिन अगर आपको जानकारी नहीं है तो जानकारी के अभाव में आप जो है कुछ नहीं कर पाएंगे, आपको समझ में नहीं आएगा कि आखिर करना क्या है। मान लेते हैं रोड पर चल रहे हैं, ठीक है, और आप यह गाड़ी चला रहे हैं और गाड़ी जो है किसी कारण बस गाड़ी का एक्सीडेंट हो गया। कोई जानबूझकर एक्सीडेंट नहीं करता, हो सकता है कोई जानबूझकर भी करता हो, लेकिन ज्यादातर जो एक्सीडेंट हो जाते हैं वो कहीं ना कहीं लापरवाही के वजह से होते हैं। तो अगर मान लेते हैं कोई ऐसा जो है किसी के साथ, मान लेते हैं ऐसा अगर हो जाता है तो उनको क्या करना चाहिए, तो उनको क्या करना चाहिए, उसके लिए कानून क्या सब है। अगर मान लेते हैं आपको अपना बचाव करना है तो आप अपना बचाव कैसे करेंगे और साथ-साथ अपनी गाड़ी, गाड़ी का बचाव कैसे करना है। एक तो अपना बचाव भी करना है, साथ-साथ गाड़ी का भी बचाव करना है। अब है कि सड़क हादसा अगर हो जाता है, होने पर जो यातायात पुलिस है या पुलिस है, पुलिस को क्या पावर दिया गया है, आखिर पुलिस आपके ऊपर जो है क्या कर सकते हैं, किस प्रकार से एक्शन ले सकते हैं। लेकिन इसमें जो भी उनका कानूनी अधिकार है वो जानना बेहद जरूरी है कि अगर मान लेते हैं कि आपके साथ कहीं ना कहीं दुर्व्यवहार हो रहा है और आपके साथ गलत हो रहा है, आप सही हैं, तो आप अपना बचाव कैसे करेंगे। तो चलिए आज हम आपको बताते हैं, एक बताते हैं, एक एक प्रक्रिया बताएंगे कि आखिर ये जो है अगर किसी प्रकार का रोड एक्सीडेंट होता है तो आपको सबसे पहले यहाँ पे क्या करना चाहिए। सबसे पहला पॉइंट ये ध्यान में रखें कि जिसकी लापरवाही होती है, जिसकी लापरवाही होती है, वाही होती है, है ना, केस उसी के खिलाफ दर्ज होता है। मतलब अगर किसी प्रकार का लापरवाही आपका नहीं हुआ है तो आपके खिलाफ जो है केस कैसे दर्ज हो जाएगा। आप सही है, मान लेते हैं आप अपने लेन में चल रहे हैं, ठीक है, सामने वाला गाड़ी जो आके आपको ठोक दिया और आपका एक्सीडेंट हो गया, तो इसमें आपकी गलती नहीं है, तो आप पर किसी प्रकार का कोई भी केस दर्ज नहीं किया जाएगा। तो इस बात को माइंड में आज सेट कर लेंगे। लेकिन आपके मन में सवाल यह है कि किसकी लापरवाही है। कहने का मतलब है कि अगर एक तरह से किसी का लेन सब, सब कुछ सही होते हुए भी एक्सीडेंट हुआ है और ये पता नहीं चल पा रहा स्पष्ट तरीके से कि किसकी लापरवाही है। देखिए, आप दोनों का पक्ष सुन के फैसला तो नहीं लिया जाएगा कि मान लेते हैं कि दोनों गाड़ी वाले ये बोल सकते हैं कि हम निर्दोष हैं, है ना, जो ड्राइविंग कर रहे हैं वो बोल सकते हैं कि हम निर्दोष हैं, लेकिन जो वहाँ के पब्लिक हैं या वहाँ का जो सीसी टीवी का फुटेज है अगर वहाँ पे लगा हुआ है तो वो क्या बोलता है, उसको देखकर या कोई पब्लिक है उससे पूछताछ है ना, यानी करके जो है प्रशासन के द्वारा एक्शन लिया जाता है। तो इस बात को आप समझ लें, ठीक है, कि सबसे पहले जिसकी लापरवाही, तो इसीलिए बहुत लोग जो है यहाँ पे है यहाँ पे जो समझते हैं वो दावा भी करते हैं कि आप जो है सीसीटीवी फुटेज चेक कीजिए, मेरी इसमें किसी प्रकार की कोई गलती नहीं है। अब ये है कि आप मान लेते हैं कि लापरवाही से गाड़ी अगर मान लेते हैं चला रहे हैं और उसमें किसी का मौत हो जाए, मतलब रोड एक्सीडेंट हो गया और उसमें जो है आप सामने वा, वाले को जाके गाड़ी के जो है उसमें ठोकर मारे और उसमें जो है किसी का मौत हो जाता है, तो यहाँ पे जो है पुलिस के द्वारा ऐसा अगर होता है तो पुलिस के द्वारा आईपीसी का धारा सबसे पहले जो है यहाँ पे वो लगाया जाएगा 279। इसलिए कि ये जो धारा है ये यहाँ पे इसलिए लगाया जाएगा कि ये लापरवाही से मौत के लिए है। सबसे पहले तो ये बात स्पष्ट होना चाहिए कि लापरवाही से मौत हुई है। उसके बाद जो दोबारा है वो यहाँ पे धारा जो है वो तीन सौ चार, तीन सौ चार, तीन सौ चार ए, यानी ये लापरवाही से मौत है, तो लापरवाही से मौत हुई है। लेकिन हम आपको यहाँ पे बता दें कि अगर कोई लापरवाही से गाड़ी चलाता है, ठीक है, लापरवाही से गाड़ी चलाता है, तो उस केस में, उस केस में अगर वो दोषी पाया गया, मान लेते हैं आप ऐसा करते हैं और आप दोषी पाए गए, ठीक है, तो उस केस में यहाँ पर छह माह का ही आपको आ, सजा हो सकता है, छह माह का सजा हो सकता है। और ये जो है कहीं ना कहीं अपराध जो है ऐसा है कि इसमें आपको जमानत मिल जाएगा, ठीक है। मतलब ये जो अपराध अगर मान लेते हैं कि आप एक तरह से लापरवाही तरीके से गाड़ी चला रहे थे और वहां पे आपका जो है प्रशासन के द्वारा देखा गया, आप, आपको पकड़ा गया या आपका एक्सीडेंट ही हो गया, उसमें किसी का कोई भी जान माल का खतरा नहीं है, तो उस केस में आप गाड़ी चला रहे थे तो यहाँ पे आपको छह महीना का जो है सजा हो सकता है या कुछ जुर्माना पर जो है आपको छोड़ा भी जा सकता है। और ये जमानती है, आपको इसमें जमानत जो है मिल जाएगा। लेकिन लेकिन यदि आप रोड पे चलते होंगे और ये जो है यहाँ पे ये समझ रहे हैं कि अगर मान लेते हैं गाड़ी से आपका जो है किसी का एक्सीडेंट हुआ और उसका मौत हो गया, उसकी मृत्यु हो गई, तो सबसे पहले अगर मान लेते हैं पुलिस आपको अरेस्ट करती है तो धारा 304 304 ए के तहत जो है केस पुलिस जो है वो दर्ज करेगी। उसके बाद दर्ज किए के बाद जो यहाँ पर आप प्रक्रिया है उसके बाद तो होगा ही, आपको कोर्ट में पेश किया जाएगा। लेकिन अगर आप उसमें दोषी जो है वो अगर पाए गए, ठीक है, आप दोषी अगर पाए गए तो यहाँ भी आपको यहाँ पे दो साल का जो है वो सजा होगा। दो साल का सजा होगा, साथ में कुछ जुर्माना भी हो सकता है कि भी हो सकता है कि वो कोर्ट पे डिपेंड करता है। अब ये सवाल है कि यहाँ पे अगर आपको सजा होता है तो जमानत मिलेगा कि नहीं मिलेगा, क्या आप रिहा हो जाएंगे? तो बिल्कुल हाँ, यहाँ भी आपको जमानत जो है वो मिल जाएगा, ठीक है, यानी यहाँ से भी आप जो है बच निकलेंगे। बचना क्या, ये तो डिपेंड करता है कि जमानत मतलब हो जाएगा, अब होगा कि नहीं होगा ये तो कोर्ट के ऊपर डिपेंड करता है। अधिकतम सजा क्या होगा वो हम आपको बता दिए कि यहाँ पर आपको दो साल तक का कैद हो सकता है। अगर आपका मान लेते हैं ये होता है कि आप जो है एक तरह से वो एक इंसिडेंट है आपकी जो है, ठीक है, आपकी लापरवाही हुई जिस कारण से हुई और ये घटना जो है घट गया, तो उस केस में ऐसा होगा, ठीक है। सवाल आपके मन में भी बहुत सारा चल रहा होगा कि अगर मान लेते हैं रोड पर चल रहे हैं और कोई व्यक्ति को जानबूझकर मान लेते हैं प्लानिंग करके, प्लानिंग करके अगर उसका ऐसा कर देंगे तो एक्सीडेंट करके और हत्या भी कर सकते हैं लोग। देखिए ये चीज अगर मन में चल रहा है ना, ये सब अगर मन में आपका चल रहा है तो बिल्कुल इसको मन से निकाल दीजिए। देखिए सब जितना भी बात चल रहा होगा सबका जवाब जो है आपको आने वाले समय में सब कुछ मिलेगा। और ये भी हो सकता है कि मान लेते हैं कोई किसी प्रकार जो है का जख्मी हो गया, जो है आप जो है एक्सीडेंट किए उसकी मृत्यु नहीं हुई और उस जो वो घायल हो गया, तो बहुत तरह के बात जो है आपके दिमाग में चलता होगा। लेकिन कोई भी धारा लगाने से पहले लापरवाही तो होना जरूरी है। अगर लापरवाही आपकी गलती नहीं पकड़ी जाएगी, अगर आपका गलती नहीं निकलेगा, ठीक है, तो फिर यहाँ पर आप पर ये जब तक लापरवाही वाला धारा जो है वो आप पर नहीं लगेगा, है ना, यानी 279, तो उसके बाद तो कुछ संभव ही, इस बात को आप समझ लीजिए, ठीक है। तो सबसे पहले यही देखना होगा कि उसकी लापरवाही हुई है। अब ये सवाल होता है कि मान लेते हैं कि अब कोई आप गाड़ी लेकर जा रहे हैं, आप ग्रीन में हैं, अब कोई रेड लाइट जो है वो होता है कि रेड लाइट उसको है फिर भी वो जंप करके निकलना चाहता है, वो आपके गाड़ी आपको आकर ठोकर कर दे, तो यहाँ पर आपकी कोई गलती नहीं होगी, साथ में जो है उसी को पकड़ा जाएगा। और ये चीज तभी स्पष्ट होगा जब इसको वेरीफाई किया जाएगा। मान लेते हैं कि वहां पे अगर किसी प्रकार का कोई भी यातायात के जो है वो पुलिस मौजूद नहीं है तो वहाँ का पर लगे सीसीटीवी को देखा जाएगा, वहाँ के पब्लिक से पूछा जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे है कि मान लेते हैं कि अगर आपका जो भी गाड़ी है और ये स्पष्ट हो गया कि नहीं आप जो है यहाँ पे देख रहे हैं कि रोड पे व्यक्ति चल रहा है और आप आए, ठीक है, और ठीक है मान लेते हैं मान लेते हैं कि और अब ये अब इसको जो है आप ठोकर मारकर चले गए, एक्सीडेंट करके चले गए और इसकी मौत हो जाती है, ठीक है। अब बाद में पता चला कि आप इस पे जो है पूरा एक प्री प्लान के साथ ऐसा किए हैं ना, तो यहाँ पे आईपीसी का जो है धारा आपका, अब ये तो आप एक तरह से साजिश के तहत सारा काम किया गया, तो आईपीसी का जो धारा है है ना 304 जो है यहाँ पे, उसके तहत जो है आ, ये जो है आप पर आरोप लगाया जाएगा। अगर आप दोषी साबित होते हैं यहाँ पे तो आपको 10 साल का सजा होगा, यहाँ पे आपको 10 साल का सजा दिया जाएगा। अभी भी बहुत सारे सवाल चल रहे होंगे कि अगर इसमें जो है आपकी लापरवाही हुई है तो आप इंश्योरेंस क्लेम आपको कैसे मिलता है, आप अपना गाड़ी को कैसे ठीक करवा सकते हैं, कैसे जो है इंश्योरेंस वाले अगर आपको क्लेम नहीं दे रहे हैं तो आपको क्या करना चाहिए। बहुत तरह के नियम है, बहुत तरह के कानून है और सारे और सारे सवाल का जवाब आपको आने वाले जो वीडियो है उसमें हम देने का प्रयास करेंगे। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।